सुप्रभात। क्लास फोर्थ, सब्जेक्ट Hindi व्याकरण, बुक का नेम वैष्णवी। आज हम लोग पार्ट दो कल तक जहाँ पढ़ चुके थे उसके आगे का पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। स्वर। जिन वर्णों का उच्चारण करते समय वायु मुँह से बिना रुके बाहर आती है, उन्हें स्वर कहते हैं। आ से औ तक स्वरों की संख्या ग्यारह है, जो इस प्रकार है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। ये स्वतंत्र ध्वनियाँ होती हैं। इन्हें बोलने के लिए किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती। स्वरों के भेद। स्वरों के तीन भेद हैं। ह्रस्व स्वर। ऐसे स्वर जिनका उच्चारण सबसे कम समय में किया जाता है, ह्रस्व स्वर कहलाते हैं। ह्रस्व स्वर चार हैं। अ, इ, उ, ऋ। दीर्घ स्वर। ऐसे स्वर जिनका उच्चारण ह्रस्व स्वरों से दुगने समय में किया जाता है, दीर्घ स्वर कहलाते हैं। दीर्घ स्वर सात हैं। आ, इ, उ, ए, ऐ, ओ, ऐ। प्लुत स्वर। ऐसे स्वर जिनका उच्चारण ह्रस्व स्वरों से तिगुने समय में किया जाता है, प्लुत स्वर कहलाते हैं। प्लुत स्वरों का प्रयोग प्रायः पुकारने और मंत्रों का उच्चारण करने के लिए किया जाता है। जिस स्वर का उच्चारण प्लुत रूप में किया जाता है, उसके आगे Hindi की गिनती का अंक तीन लिखा जाता है, जैसे ओम आदि। मात्रा। सभी व्यंजनों में आ पहले से ही जुड़ा होता है, जैसे क धन आ बराबर का। अन्य स्वर जैसे आ, इ, ई आदि व्यंजनों में मिलते समय अपना रूप बदल लेते हैं। स्वरों का यह बदला हुआ रूप मात्रा के नाम से जाना जाता है। भाषा को शुद्ध लिखने के लिए हमें मात्राओं का सही ज्ञान और प्रयोग करना आना चाहिए। प्रत्येक स्वर की अपनी मात्रा होती है। इन मात्राओं के लिए कुछ विशेष चिन्ह हैं, जैसे आ के लिए कोई चिन्ह नहीं है, बड़े आ के लिए बड़े आ की मात्रा, ई के लिए ई की मात्रा, बड़ी ई के लिए बड़ी ई की मात्रा, ऊ के लिए ऊ की मात्रा, बड़े ऊ के लिए बड़े ऊ की मात्रा, री के लिए भी मात्रा और ए के लिए मात्रा, बड़े ए के लिए भी मात्रा, ओ के लिए मात्रा और औ के लिए औ की मात्रा। किसी वर्ण को बोलते समय कुछ समय लगता है, उसको भी मात्रा कहते हैं। व्यंजन, जिन वर्णों का उच्चारण करते समय वायु मुंह में रुक कर बाहर आती है, उन्हें व्यंजन कहते हैं। व्यंजन स्वरों की सहायता के बिना नहीं बोले जा सकते, अतः ये स्वतंत्र ध्वनियाँ नहीं है। स्पर्श, जिसमें पच्चीस वर्ण हैं, अताश जिसमें चार वर्ण हैं, ऊष्म इसमें भी चार वर्ण हैं। इसके वर्ग भी हैं, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। व्यंजनों के भेद। उच्चारण की दृष्टि से व्यंजन तीन प्रकार के होते हैं। स्पर्श व्यंजन, ऐसे व्यंजन जिनका उच्चारण करते समय वायु मुंह के भीतर किसी न किसी भाग का स्पर्श करके बाहर आती है, स्पर्श व्यंजन कहलाते हैं। ये व्यंजन हैं। का वर्ग, इसमें का, खा, गा, घ, ड़ा। चा वर्ग, चा, छा, जा, झा, ञ। टा वर्ग, टा, ठा, ड़ा, ड़ा, ड़ा और णा, णा। ता वर्ग, ता, था, दा, धा, ना। पा वर्ग, पा, फा, बा, भा, मा। आज हम लोगों ने इतना पढ़ा है, आप लोग इसको रिवाइज करें, इसके आगे का हम लोग कल पढ़ेंगे। धन्यवाद।